Hello everyone, तो लास्ट graphy में हमने Flute में ब्लो करना और साथ ही साथ तीव्र म बजाना भी सीखा था। तो आइए एक छोटा सा रिहर्सल करते हैं। Flute को हम ऐसी तरह पकड़ेंगे, आप या इस तरह पकड़ सकते हैं या यहाँ से पकड़ सकते हैं। Place your lips at the center of the blowing hole with all your fingers open and you blow like this. तो जब आप ऐसा बजाते हैं, you are playing the note तीव्र म। तो म के दो वेरिएंट्स होते हैं, एक होता है तीव्र म जो हम अभी सीख रहे हैं, और एक होता है शुद्ध म जो मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। तो तीव्र म को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं? जब कहीं भी, अ, म लिखा हो और उसके ऊपर एक वर्टिकल लाइन हो, उसे तीव्र म कहते हैं। So whenever there is a म written with a vertical line over it, it is called as तीव्र म। तो अब आप आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि आपको कौन सा म बजाना है? वेल, अगर म के ऊपर वर्टिकल लाइन है तो आपको तीव्र म बजाना है, and if there is no line you have to play शुद्ध म। अब हम इस graphy में दो नए नोट्स बजाना सीखेंगे, तीव्र म और ग। मैं इंटेंशनली आपको धीरे-धीरे सिखा रही हूँ ताकि आपका इस वंडरफुल instrument में इंटरेस्ट बना रहे और कॉन्फिडेंस धीरे-धीरे बढ़ता जाए। तो मैं अब आपको बताऊंगी कि Flute को हम एक्चुअल में कैसे पकड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं कि the all six holes are open. अब मैं आपको रेफरेंस के लिए बताती हूँ कि हम Flute को कैसे पकड़ेंगे। So these three fingers on both the hands are for playing the notes like this. We place them here and the thumbs are for the support. Now the thumbs go at the side and not preferably down. तो अब हम तीव्र म के बाद शुद्ध ग बजाना सीखेंगे। तो लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर से हम ऊपर से फर्स्ट होल को बंद करेंगे कुछ इस तरह। Now we have to ensure कि होल कंप्लीटली क्लोज हो, क्योंकि अगर होल थोड़ा सा भी खुला इस तरह या इस तरह रहा तो एयर लीक हो जाएगी और शुद्ध ग नहीं बजेगा। तो अब आप देख सकते हैं कि all the six holes are open, which is तीव्र म, जो हमने ऑलरेडी सीख लिया है। अब हम ग कैसे बजाएंगे? तो हम अपनी इंडेक्स फिंगर से फर्स्ट होल को बंद करेंगे and this way we can play ग। So when we open all, it is ma, तीव्र म, and when we close this, it is shuddha ga. All the rest of the five holes are open. So this is तीव्र म and ga, तीव्र म and ga. तो आइए अब हम एक बार बजा के देखते हैं, so that you feel the difference between तीव्र म and शुद्ध ग। Ma, ga.
तो आज की graphy में हमने तीव्र म और शुद्ध ग बजाना सीखा and I am sure you'll be able to play this in no time. Don't forget to practice and also do not forget to practice in front of the mirror. उससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नोट्स बजा रहे हैं एंड अगर आप अपनी फिंगर्स को प्रॉपरली क्लोज कर रहे हैं या नहीं। So let's move on to the next page.